विद्या भारती विद्यालय, आदर्श शिक्षण समिति, बाड़मेर, इस शिक्षण कार्य में आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। कक्षा अष्टमी विषय विज्ञान में पाठ क्रमांक चार, धातु व अधातु। भाग क्रमांक तीन, वीडियो क्रमांक तीन में आज हम धातु और अधातुओं का उपयोग एवं उनमें अंतर के बारे में अध्ययन करेंगे। धातुओं का उपयोग, धातुओं के गुण और अधातुओं के गुण के बारे में अपन विस्तृत चर्चा पिछले वीडियो में कर चुके हैं। इस वीडियो में हम इनके उपयोग के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। धातुओं का उपयोग, मशीन, मशीनें, मोटर गाड़ियाँ, वायुयान, रेलगाड़ियाँ, उपग्रह, औद्योगिक साजो सामान, खाना बनाने के पात्र, जल, बॉयलर आदि के निर्माण में धातुओं का उपयोग किया जाता है। यानी ये जितनी भी सामग्री लिख रखी है, इसके अलावा भी जैसे लोहे की है, आभूषण है, लोहे की सामग्री है, आभूषण है, ये सभी धातु है। इन धातुओं का यहाँ उपयोग किया जाता है। अधातुओं का उपयोग, अधातु जो हमारे जीवन के लिए आवश्यक हैं और जिससे सभी सजीव श्वसन के समय अंदर लेते हैं, इन्हें शरीर के अंदर ग्रहण करते हैं, अपन श्वास लेते हैं तो क्या है वायु, जो ऑक्सीजन है, छोड़ते हुए कार्बन डाइऑक्साइड है। अधातु जिनका उपयोग उर्वरकों को में पौधों की वृद्धि हेतु किया जाता है। अधातु है जिनका खाद एवं उर्वरक, खाद जो है वो खेत में बनाई जाती है, उर्वरक फैक्ट्री में बनाया जाता है, वहाँ पर उसका अधातु का उपयोग किया जाता है। अधातु जिसका उपयोग जल शुद्धिकरण प्रक्रम में किया जाता है। अधातु जिसका बैंगनी रंग का विलयन एंटीबायोटिक के रूप में घाव पर लगाया जाता है, घाव लग जाता है उस पर एंटीबायोटिक के रूप में लगाया जाता है, वह अधातु है। लाल दवा, पोटेशियम परमैंगनेट, ये जल में भी शुद्धिकरण, जल को भी स्वच्छ रखने यानी उसके अंदर जीवाणु कीटाणु जो होते हैं उसको नष्ट करने के काम आते हैं। के एम एन ओ फोर इसका सूत्र है। और घाव को भिगोने में काम आता है, पटाखों में प्रयुक्त किया जाता है। धातु और अधातु में अंतर। धातु और अधातु में अंतर क्या है? धातुओं में चमक होती है और अधातुओं में चमक नहीं होती। सामान्यतः धातु आघात वर्धनीयता एवं तन्यता गुणों वाली होती है। आघात वर्धनीयता है जिनको पीटने पर वह चद्दर की तरफ़ फैल जाते हैं, तन्यता है खींचने पर तार में परिवर्तन हो जाते हैं। इस प्रकार का गुण पाया जाता है किसमें? धातुओं में। ये गुण जो है अधातु में नहीं पाया जाता है। सामान्यतः धातु ऊष्मा और विद्युत के सुचालक होते हैं। धातु जो होती है वह ऊष्मा और विद्युत दोनों का सुचालक होता है। एक सिरे पर यदि ऊष्मा और विद्युत देंगे तो दूसरे सिरे पर पहुँच जाएगा, परंतु अधातु विद्युत और ऊष्मा के सुचालक नहीं होते हैं, न कुचालक होते हैं। दहन करने पर धातु ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके धातु ऑक्साइड बनाती है। जलने में ऑक्सीजन गैस सहायक है, तो धातु यदि धातु का दहन, दहन है ना जलाना, धातु को यदि जलाएँगे तो वह ऑक्सीजन से अभिक्रिया करेगी और धातु ऑक्साइड बना देगी। जैसे जिंक है, जिंक को जला दिया तो वो जिंक ऑक्साइड बनाएगा, आयरन ऑक्साइड, लोहा जैसे, इस प्रकार से। और ये जो ऑक्साइड होते हैं ये क्षारीय प्रकृति के होते हैं। अधातु जो होते हैं वो ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके, अभिक्रिया कर अधातु ऑक्साइड बनाते हैं और इनकी प्रकृति जो होती है वह अम्लीय होती है। ऑक्साइड ये भी बनाते हैं परंतु इनकी प्रकृति अम्लीय होती है और धातुओं की प्रकृति कैसी होती है? क्षारीय। कुछ धातु जल में अभिक्रिया कर धातु हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करता है। कुछ धातु है जो जल के साथ अभिक्रिया करेंगे, यानी जल के साथ धातुओं को मिला दिया तो वह धातु हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस ये उत्पन्न करेंगे। अधातु जो होते हैं वो जल से अभिक्रिया नहीं करते। अधातु जल से अभिक्रिया नहीं करेगा, परंतु धातु जल से अभिक्रिया करेगा और हाइड्रोजन गैस उत्पाद के रूप में बाहर निकलेगी। धातु अम्लों से अभिक्रिया करके धातु लवण तथा हाइड्रोजन गैस बनाते हैं। सामान्यतः अधातु अम्लों से अभिक्रिया नहीं करती है। धातु जो है वह अम्ल से अभिक्रिया करेंगे, अम्ल से अभिक्रिया करके वह धातु लवण बनाएँगे और लवण बनाने के बाद में वह हाइड्रोजन गैस का निष्कासन करेंगे।
एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है एक, और जेड एन ले लो, जिंक ले लो, इन दोनों को यदि आपस में मिला देंगे, जेड एन क्या है? जिंक यानी धातु है, और एच सी एल यानी क्या है? सल्फ्यूरिक अम्ल, अम्ल है। धातु और अम्ल दोनों आपस में मिल गए तो क्या बन जाएगा? जेड एन सी एल, ठीक है ना। और हाइड्रोजन गैस क्या हो जाएगी? बाहर निकल जाएगी, यानी लवण बनेगा और हाइड्रोजन गैस का निष्कासन होगा। कब? जब धातु और अम्ल दोनों आपस के अंदर अभिक्रिया करेंगे। परंतु अधातु है जो होता है वह अम्ल के साथ कोई अभिक्रिया नहीं करता है। कुछ धातु क्षारों से अभिक्रिया कर हाइड्रोजन गैस देते हैं। कुछ ऐसे धातु हैं जो क्षारों से अभिक्रिया करते हैं, अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस देते हैं। अधिक अभिक्रियाशील धातु कम अभिक्रियाशील धातुओं को उनके धातु यौगिक के जलीय विलयन में विस्थापित करता है। यानी विस्थापन अभिक्रिया होती है, विस्थापन अभिक्रिया अपने पढ़ी वही है। अधिक अभिक्रियाशील है वो कम अभिक्रियाशील के साथ में यदि कोई आयन जुड़ा हुआ है उसका प्रतिस्थापन कर देगा। रासायनिक अभिक्रियाओं में नए पदार्थ बनते हैं, ये उन पदार्थों से भिन्न होते हैं। यानी रासायनिक अभिक्रिया जब होगी, जब अभिकारक मिलेंगे, उत्पाद बनाएँगे, उस वक्त नया पदार्थ बनेगा, और जिसमें अभिक्रिया ये पदार्थ उन पदार्थों से भिन्न होते हैं, यानी नया पदार्थ उत्पाद जो बना है वो क्रियाकारक से अलग होगा, इसमें अभिक्रिया होती है। अब यदि कोई पदार्थ रासायनिक अभिक्रियाओं द्वारा ठंडा करके, गर्म करके अथवा विद्युत अपघटन द्वारा या अधिक विघटित नहीं किया जा सकता, दो, ठंडा कर दो, गर्म कर दो, विद्युत अपघटन कर दो, फिर भी उसमें विघटन नहीं हो रहा है, तो वह क्या कहलाएगा? तत्व। और सल्फर एक तत्व है। इसी प्रकार आयरन है और कार्बन भी एक तत्व है। तत्व के एक नमूने में एक ही प्रकार के परमाणु होते हैं। परमाणु तत्व की सबसे छोटी इकाई है। परमाणु जो होती है वह तत्व की सबसे छोटी इकाई होती है। तत्व के भौतिक परिवर्तनों में तत्व के परमाणु अप्रभावित रहते हैं। तत्व का जो भौतिक परिवर्तन होता है उसमें परमाणु अप्रभावित रहते हैं। द्रव सल्फर का परमाणु पूर्ण रूप से ठोस अथवा वाष्प सल्फर के परमाणु के समान होता है। यद्यपि ब्रह्मांड में पदार्थों की असंख्य किस्में हैं, इन्हें बनाने वाले तत्व की संख्या सीमित होती है। प्रकृ-, प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाले तत्वों की संख्या चौरानवे से अधिक नहीं है।
धातु और अधातुओं के रूप में तत्वों का एक महत्वपूर्ण वर्गीकरण है। अधिकांश तत्व धातु है, शेष तत्व या तो अधातु है या उपधातु है। उपधातु धातु और अधातु दोनों के गुण रखते हैं। तत्व जो होते हैं, इसने बताया प्रकृति के अंदर जो तत्व हैं उन, उनको तीन भागों में वर्गीकृत किया गया, धातु, अधातु और उपधातु। धातु के गुण अपन ने पढ़ लिए, आघात वर्धनीयता, तन्यता, विद्युत के सुचालक। फिर ये तो इसके भौतिक गुण थे, उसके बाद में अपने रासायनिक गुण पढ़े, भाई अम्ल के साथ क्या अभिक्रिया करता है, जल के साथ में क्या अभिक्रिया करता है, इस प्रकार से अधातु। धातु और अधातु दोनों के गुण पढ़ लिए। गुणों के आधार पर अपन किसी भी तत्व को धातु और अधातु में विभाजित कर सकते हैं, परंतु कुछ ऐसे परमाणु हैं उनके अंदर धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाएंगे, तो उनको बोलेंगे उपधातु। इस प्रकार से ये पाठ था। और तीन प्रश्न जो हैं आपको अपनी अभ्यास पुस्तिका में करने हैं। क्या हम नींबू के अचार को एल्यूमिनियम पात्रों में रख सकते हैं? रख सकते हैं तो हाँ, तो हाँ का कारण लिखना है, भाई क्यों रख सकते हैं। नहीं रख सकते तो नहीं, तो क्यों नहीं रख सकते, उसका कारण लिखना। धातु और अधातुओं में अंतर लिखना है। जितने भी अपन ने जब पढ़े हैं उस वक्त जो अधातु और धातु में अंतर है वो सभी लिखना, और धातुओं का उपयोग लिखना, धातुओं का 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 उपयोग होता है।